तो दोस्तों, सेशन 2024-25 के लिए Scooty Yojana के साथ साथ College Level के विभिन्न प्रकार की स्कॉलरशिप के लिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में मैं आपको आवेदन फॉर्म भरने की प्रोसेस, इसकी लास्ट डेट और कुछ खास बातें बताऊंगा। देखिए, इन स्कॉलरशिप के आवेदन फॉर्म भरने से पहले कैंडिडेट को है अपने आप को तैयार करना है, क्योंकि जब भी आप इन स्कॉलरशिप के फॉर्म भरोगे तो फॉर्म भरते समय जाहिर सी बात है आपके सामने कई तरह की समस्याएं भी आने वाली हैं। ये समस्याएं आपके सामने नहीं आए, इसके लिए आप अपने आप को पहले ही तैयार कर लीजिएगा। कौन-कौन सी समस्याएं हैं ये सारी जानकारी एक साथ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। तो दोस्तों, कॉलेज आयुक्तालय जयपुर के द्वारा College Level की अलग-अलग प्रकार की छात्रवृत्तियों के लिए पोर्टल अनलॉक कर दिया है, यानी आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो गए। चलिए मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन सी स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म भरना वो शुरू है, और इनमें सबसे पहली और सबसे ज्यादा पूछी जाने वाली स्कॉलरशिप है Scooty Yojana. तो यहां पे कॉलेज आयुक्तालय के द्वारा devnaryan scooty yojana और कालीबाई भील मेधावी Scooty Yojana कक्षा 10वीं और कक्षा 12वीं की बालिकाओं के लिए फॉर्म भरना शुरू हो गए, सभी प्रकार की कैटेगरियों के लिए, चाहे एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस या जनरल कैटेगरी हो, इनके आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो गए। और इसके साथ साथ मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा, जो भी कैंडिडेट है अपनी कॉलेज कर रहा है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर इस तरह से, तो उनके लिए भी यहाँ पे देखिए फॉर्म भरना शुरू हुए हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पे देखिए bed smbal yojana, ऐसी महिलाएं जो विधवा महिलाएं हैं या तलाकशुदा महिलाएं हैं जो बीएड कर रही हैं, तो उनके लिए आवेदन शुरू हुए हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पे बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना के फॉर्म शुरू हो गए। इसका मतलब यह है कि ऐसी बालिकाएं या महिलाएं जो ओपन यूनिवर्सिटी से किसी भी प्रकार का कोई कोर्स कर रही हैं, जैसे अपने राजस्थान की कोटा ओपन यूनिवर्सिटी है या फिर दिल्ली वाली इग्नू यूनिवर्सिटी है, इनसे कोई भी अगर वो कोर्स कर रही हैं तो उनके लिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो गए, चाहे वो रिन्यू के लिए कर रहे हो या बिल्कुल फ्रेश के लिए कर रहे हो। और इसके साथ साथ यहां पे देखिए एसटी वर्ग के ऐसी जो बालक बालिकाएं हैं जो किसी बोर्ड या यूनिवर्सिटी में टॉप अंक प्राप्त किए हैं, जिनकी यहाँ पे फर्स्ट श्रेणी आई है, तो ऐसे जो स्टूडेंट हैं वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं या इस योजना के फॉर्म भरना शुरू हो गए। और इसके साथ साथ यहाँ पे देखिए जनजाति छात्रों के लिए भी है स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म भरना शुरू हुए। और इसके साथ साथ जो सहरिया जनजाति के जो कैंडिडेट हैं, जो या तो कॉलेज शिक्षा कर रहे हैं या फिर कोई बीएड वगैरह वगैरह कर रहे हैं, तो इन दोनों प्रकार के स्कॉलरशिप के आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो गए। कहने का मतलब यह है कि College Level की 9 योजनाओं की स्कॉलरशिप के लिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। दोस्तों यहां पे मैं बेसिक जानकारी बता रहा हूं, फॉर्म कैसे भरा जाता है इसके लिए हमारी अलग से वीडियो हमारे दूसरे चैनल पे, और जिसका नाम है ज्ञान कामना यूट्यूब चैनल, उस वीडियो को कंप्लीट होने के बाद लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वो मिल जाएगा, आप उस चैनल पे विजिट कीजिएगा क्योंकि अभी बहुत टाइम बचा है, धीरे धीरे हर एक जानकारी मैं आपको बताऊंगा। चलिए इसके लास्ट डेट क्या है, तो दोस्तों ये देखिए सभी प्रकार की स्कॉलरशिप के जो फॉर्म है ना वो 20 सितंबर 2024 से लेके 20 नवंबर 2024 तक भरे जाएंगे, ऑनलाइन ही भरे जाएंगे। यानी फिलहाल की स्थिति में लगभग आपके पास दो महीने हैं और इन दो महीनों के दौरान आपको अपनी कैटेगरी वाइज स्कॉलरशिप के आवेदन फॉर्म भरना है। अब दोस्तों यहां पे देखिए फॉर्म तो सभी भरना चाहेंगे, स्कॉलरशिप भी सभी प्राप्त करना चाहेंगे, लेकिन इसके पीछे कुछ कंडीशन है, कुछ शर्तें। यहां तो मैंने एक बार मोटे तौर पे सभी स्कॉलरशिप के बारे में जानकारी दी है, फिर यहां पे देखिए अलग-अलग वीडियो के माध्यम से हर एक स्कॉलरशिप के नियमों के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी क्या पात्रता है, क्या शर्तें। बहुत सारा टाइम बचा है, धीरे-धीरे सबकी जानकारी मैं आपको बता दूंगा। शर्त इतनी है कि आप मेरे साथ वो जुड़े रहेगा। दोस्तों यहां पे देखिए ये जो ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे ना वो कैंडिडेट की खुद की S O S O I D से है वो भरे जाएंगे, ठीक है ना। अपनी जो एस एस ओ I D ना उसी के माध्यम से ये भरे जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपको अपनी जो एस एस ओ I D है ना वो कंप्लीटली यहां पे अपडेट करना है। और ये जो सारे ही स्कॉलरशिप के फॉर्म है आपके जन आधार से लिंक होंगे। इसका मतलब यह है कि यहां पे कैंडिडेट या अपने परिवार का जो जन आधार कार्ड है ना उसमें कैंडिडेट का पूरा जो बायोडाटा है एकदम एक्यूरेट होना चाहिए अपनी दसवीं की मार्कशीट के अनुसार। यहां पे देखिए अधिकतर मेरे देखने में हर साल ये आता है कि जन आधार में कैंडिडेट के नाम की स्पेलिंग, उसके पिता की स्पेलिंग, जन्म तिथि वगैरह वगैरह कुछ हो रही है, जबकि दसवीं की मार्कशीट में कुछ हो रही है। लेकिन जब आप ये स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने जाओगे ना तो उस समय यदि यहां पे डेटा मैच नहीं होता तो आप फॉर्म ही नहीं भर पाओगे, और ये एक बड़ी समस्या हर साल आती है। और इसके साथ साथ दोस्तों जब भी देखिए आप ये ऑनलाइन स्कॉलरशिप का फॉर्म भरोगे ना तो कुछ दस्तावेज आपको अपलोड करने पड़ेंगे और कुछ का ऑनलाइन ही वेरिफिकेशन पोर्टल के द्वारा होता है। तो यहां पे एक तो पहली बात है कि आपका जो जन आधार है वो फुल्ली अपडेट होना चाहिए, ठीक है। और जन आधार में कैंडिडेट यानी जो स्टूडेंट है उसके नाम से खुद का बैंक खाता है उसकी आईडी से वो लिंक होना चाहिए, ध्यान रखना। देखिए एक तो होता है अपनी जन आधार आईडी जो कि पूरे परिवार की होती है, और एक होती है सदस्य आईडी। तो अपनी सदस्य आईडी के साथ है अपना बैंक खाता है वो जरूर लिंक करवाएगा। और यहां पे देखिए अभी तक यदि आपने अपना बैंक खाता ओपन नहीं करवाया तो मात्र पांच सात दिन में है बैंक ओपन हो जाता है। यहां पे कुछ साथी पूछ सकते हैं कि हमें कौन से बैंक का खाता खुलवाना चाहिए। तो साथियों यहां पे देखिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा एसबीआई बैंक का, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है ना। क्यों? हालांकि देखिए स्कॉलरशिप में कोई बाध्यता नहीं है कि आप एसबीआई में अपना खाता खोलो, लेकिन देखिए कुछ ऐसे स्कॉलरशिप है जहां पे बाध्यता लगा जाती है कि यहां पे एसबीआई का ही खाता मान्य होगा। बाकी देखिए आप अपने हिसाब से किसी भी बैंक में खाता खुलवा सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आपको एसबीआई बैंक का। जब आपका खाता खुल जाता है तो एसबीआई बैंक के अंदर भी आपका जो नाम है, आपके पिता का नाम, आपकी डीओबी, आपका जो एड्रेस है वो कक्षा दसवीं की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए।
मेरे देखने में यह आया है कि मार्कशीट में कुछ और नाम है। एक एग्जाम्पल अपन ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे किसी लड़की का नाम है सोनू, टेंथ रिकॉर्ड में सोनू है, बैंक में सोनू कुमारी है और जन आधार में पता नहीं कौन सी कुमारी। तो इस तरह से डेटा मिसमैच नहीं होना चाहिए, होगा तो फॉर्म नहीं भरा जाएगा। इसके अलावा दो सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, एक है आपका यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र यानी कास्ट सर्टिफिकेट, इसके साथ साथ एक आपका मूल निवास प्रमाण पत्र। ये दोनों ही दस्तावेज आपके जन आधार कार्ड के साथ वो लिंक होना चाहिए, क्योंकि देखिए मैंने बताया कुछ दस्तावेज आपको ऑनलाइन अपलोड करने पड़ेंगे, कुछ का ऑनलाइन वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। तो यदि आपका जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र आपके जन आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं है तो भी आप अपने स्कॉलरशिप का फॉर्म कतई नहीं भर पाओगे। और हर साल ये सबसे बड़ी समस्या आती है, कैसे करे कैसे करे। अरे भैया अलग से करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहां पे मैं उन कैंडिडेट को कहना चाहूंगा जिसकी कैटेगरी या तो जनरल है या फिर ईडब्ल्यूएस है या फिर ओबीसी है। तो इस प्रकार के ये जो कास्ट सर्टिफिकेट होते हैं ना, तो इनकी वैलिडिटी है वो एक साल की होती है। तो ये जो कैंडिडेट है ना, तो अपना ये जो जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास की तो कोई वैलिडिटी नहीं होती है। शर्त इतनी सी है कि दोनों ही ये जो सर्टिफिकेट है वो ई मित्र की मदद से ऑनलाइन है वो बने होने चाहिए। किसी ने शायद एक साल पहले बना लिया होगा, किसी की वैलिडिटी खत्म हो गई। तो अभी जो मैंने कैटेगरी बताई उनको तो यहाँ पे देखिए नया बिल्कुल फ्रेश अपना कास्ट सर्टिफिकेट है वो बनाना है, ठीक है। इसके अलावा जो अदर कैटेगरी के हैं जैसे एस सी एस टी है, उनकी वैलिडिटी तो लाइफ टाइम होती है जाति प्रमाण पत्र की। तो अगर उन्होंने ऑनलाइन पहले बनाया है पिछले साल है, तो एक बार आप अपने एसएसओ आईडी के माध्यम से उसका वेरिफिकेशन कर लीजिएगा। हाँ यार मेरी प्रोफाइल में यहाँ पे ग्रीन टिक है वो लगा हुआ है, इसका मतलब है कि हमें दोबारा बनाने की आवश्यकता नहीं, हमारा जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र अपने जन आधार कार्ड के साथ है वो लिंक है। तो पहला काम अपना आप ये कीजिएगा, देखिए फॉर्म का जो ये जो स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने की जल्दबाजी मत कीजिएगा, पहले अपना जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र बनवाएगा। देखिए पिछले साल जो समस्याएं वो मैं उनसे आपको अवगत करवाना चाहूंगा। देखिए यहां पे क्या हुआ कि जिन्होंने पिछले साल भी बनाया था या उससे पिछले साल बनाया, लेकिन जब इन स्कॉलरशिप का जो फॉर्म भरना इन्होंने शुरू किया तो उनका वेरिफिकेशन नहीं हो रहा था अपना जो जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास का, हालांकि उन्होंने ई मित्र के माध्यम से बनवाया था। तो उस समय तो ये पोर्टल पे ग्लिच था, कुछ का यहाँ पे पुराना हो चुका था। तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करना चाहूंगा कि आपके सामने किसी प्रकार की समस्या नहीं, तो अपने नजदीकी ई मित्र की मदद से है आप अपना अपना कास्ट सर्टिफिकेट और मूल निवास प्रमाण पत्र बना लीजिएगा। वैसे आप अपनी खुद की एसएसओ आईडी से भी बना लोगे, लेकिन उसमें अगर थोड़ा आपको ज्ञान है तो आप बना पाओगे, फ्री में बना पाओगे। इसके लिए हमारे दूसरे चैनल पे अलग से वीडियो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देखना चाहते हो तो वो देख लीजिएगा। लेकिन मैं आपको कहूंगा कि ई मित्र वालों के पास जाएगा, वो जल्दी से जल्दी बना देंगे और मात्र पांच से लेकर दस दिन के अंदर है आपके दोनों ही सर्टिफिकेट है वो बन जाते हैं, जो भी दस्तावेजों की आवश्यकता होती है।
वो उनको आप प्रोवाइड करवाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे देखिए आपके जो पूरे परिवार की वार्षिक आय है वो आपके जन आधार कार्ड के साथ भी लिंक होनी चाहिए। देखिए पहले तो वार्षिक आय है ऑनलाइन अपन अपडेट कर देते थे, लेकिन आजकल वार्षिक आय है वो ऑनलाइन अपडेट नहीं होती है। संबंधित कार्यालय में हमें जो अपने पूरे परिवार की वार्षिक आय का जो प्रमाण होता है, जो आय इनकम सर्टिफिकेट होता है, वो हमें प्रस्तुत करना पड़ता है, तब जाके है वो अपने जन आधार में अपनी आय को अपडेट करते हैं। आय के अंदर है यहाँ पे अपने परिवार की जो मुखिया की आय है वही आपको अपडेट करना है, बाकी किसी करने नहीं। बाकी स्टूडेंट है तो स्टूडेंट की क्या आय होगी वो जीरो से लेके पांच हजार आप यहाँ पे वो कर सकते हैं। तो इन दो चार खास बातों को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, पहले इसको सही कर लेना, अन्यथा बाद में आपके सामने बड़ी समस्या आने वाली है। अब जैसे जैसे यहाँ पे मुझे टाइम मिलेगा वैसे वैसे हर एक स्कॉलरशिप के बारे में डिटेल के साथ आपको पूरी जानकारी बताता रहूंगा। फिर भी इन स्कॉलरशिप को लेके यदि आपके सामने किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है या फिर आपका कोई सवाल है तो बेझिझक है आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, या तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम के साथ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और कोशिश करेंगे कि आपका जो कमेंट है उसका रिप्लाई जल्द से जल्द कर दे, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर हो सके तो अपने दोस्तों के साथ ये जानकारी जरूर शेयर कीजिएगा। और संबंधित यदि आदेश की आपको आवश्यकता है या तो आप कॉलेज की जो ऑफिशियल साइट है वहां से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर हमारी भी साइट है जिसका नाम है RAJ GURU JI dot com है। यहाँ पे स्कॉलरशिप का एक मेनू आपको मिलेगा, तो स्टूडेंट से रिलेटेड जितनी भी स्कॉलरशिप है सबके आदेश हैं, फॉर्मेट हैं, सब कुछ आपको यहाँ पे वो मिल जाएंगे। और वैसे भी देखिए ये वीडियो कंप्लीट करने के बाद हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी वो आदेश मैं डाल दूंगा, तो वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे सभी सोशल मीडिया के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।